नमस्कार दोस्तों, Ambala Breaking News में आपका स्वागत है और इस वक्त की एक बड़ी खबर जो है वो सीधे किसान नेता गुरनाम सिंह चढूनी और दिल्ली पुलिस की कार्रवाई को लेकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जिस तरह से 26 जनवरी की घटना के बाद दिल्ली पुलिस हरियाणा और पंजाब में जगह जगह छापेमारी कर दिल्ली में जो 26 जनवरी की घटना हुई है उसमें जिन लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है उनकी धरपकड़ में जुटी हुई है, तो उसको लेकर अब हरियाणा तक दिल्ली पुलिस के जो कदम है वो पहुँचने लगे हैं और इसी को लेकर हरियाणा के किसान नेता गुरनाम सिंह चढूनी ने बेहद बड़ा बयान दिया है। आपको बता दें कि गुरनाम सिंह चढूनी ने सभी लोगों से बड़ी अपील की और उन्होंने कहीं ना कहीं एक बयान जो दिया है वो ये कहा है उन्होंने कि अगर दिल्ली पुलिस का कोई भी कर्मचारी, अधिकारी या दिल्ली पुलिस की कोई भी टीम किसी भी गांव में आकर किसी भी व्यक्ति पर कार्रवाई कोई करती है तो उसी वक्त दिल्ली पुलिस को बंधक बना लें। तो ये बड़ा बयान दिया गया है गुरनाम सिंह चढूनी की तरफ से कि दिल्ली पुलिस की टीम अगर गाँव में आती है तो उन्हें बंधक बना लिया जाए। इसके साथ साथ गुरनाम सिंह चढूनी ने हालांकि अपील ये भी की है कि उनके साथ किसी भी तरह की बदसलूकी या दुर्व्यवहार ना किया जाए, लेकिन चढूनी ने साफ कहा है कि जब तक लोकल प्रशासन नहीं आ जाता, लोकल प्रशासन जब तक ग्रामीणों को या स्थानीय लोगों को ये आश्वासन नहीं दे देता कि दिल्ली पुलिस की टीम गांव में दोबारा कभी नहीं आएगी, तब तक उन्हें ना छोड़ा जाए। तो बेहद बड़ा ये बयान है गुरनाम सिंह चढूनी का सामने आ रहा है। जिस तरह से कार्रवाई दिल्ली पुलिस की लगातार बढ़ती जा रही है उसे लेकर अब ये बयान सामने आ रहा है। इससे पहले भी किसान नेता लगातार लोगों से अपील कर चुके हैं कि दिल्ली पुलिस के नोटिस का खुद जवाब देने ना जाएं, अगर दिल्ली पुलिस बुलाए तो ना जाएं। तो अब उसी कड़ी में एक और बड़ा बयान सामने आया है गुरनाम सिंह चढूनी का। ये बयान सामने आया है कि दिल्ली पुलिस को बंधक बना लिया जाए। अपने आप में कई तरह के मायने इस बयान के निकलते हैं, कई तरह के अर्थ इस बयान के निकलते हैं, लेकिन फिलहाल बड़ी खबर यही आ रही है कि दिल्ली पुलिस को बंधक बनाने की अपील जो है वो गुरनाम सिंह चढूनी ने की है ग्रामीणों से कि अगर दिल्ली पुलिस की टीम आपके गांव में आए, कार्रवाई कोई करे तो उसे बंधक बना लिया जाए और बंधक भी तब तक बनाकर रखा जाए जब तक आपका स्थानीय प्रशासन आपको ये आश्वासन ना दे दे कि दिल्ली पुलिस दोबारा गांव में नहीं आएगी, कोई कार्रवाई नहीं करेगी। तो ये बेहद बड़ा बयान जो है वो इस वक्त सामने आ रहा है गुरनाम सिंह चढूनी का। एक बार उन्हीं की जुबानी आपको सुनवा देते हैं।
साथियों नमस्कार। साथियों, 26 जनवरी को जो दिल्ली में ट्रैक्टर परेड थी उसको लेकर दिल्ली पुलिस ने अति क्रूरता बरतनी शुरू कर दी है। बहुत से किसानों को हमारे पहले ही पकड़ चुके हैं, अभी तक जेलों में हैं और 307 तक के मुकदमे उन्होंने बना दिए और कई ट्रैक्टर अभी तक हमारे नहीं छूटे हैं, पकड़े हुए हैं। बहुत से किसानों को नोटिस आ रहे हैं और जब किसान वहाँ पे जाता है तो उसको पकड़ के वहीं बिठा लेते हैं और कई तरह के और अवैध मुकदमे नए दर्ज कर रहे हैं। वीडियो में जिसकी फ़ोटो आ गई है या वीडियो में जिसकी गाड़ी का नंबर आ गया है उसको नोटिस भेज रहे हैं और कईयों को घर से आगे गिरफ्तार कर रहे हैं। हमारा अनुरोध है कि जो नोटिस आता है उस नोटिस पे कोई दिल्ली पुलिस के पास पेश ना हो, क्योंकि वहीं पकड़ रहे हैं उनको। और जो दिल्ली पुलिस वाले किसी के घर पे छापा मारते हैं, आके पकड़ते हैं, तो उनको, उनका घेराव करें, वहीं पे बिठाएं और पूरे गांव को इकट्ठा करें, पूरे गवांडों को इकट्ठा करें और उनको तब तक ना छोड़ें जब तक जिला प्रशासन आके ये आश्वासन ना दे कि दिल्ली पुलिस आपके गांव में नहीं घुसेगी, दिल्ली पुलिस आपके ज़िले में नहीं घुसेगी। और इसके साथ साथ एक बेनती मैं ये करना चाहूँगा कि जिस भी पुलिस वाले का घेराव करें उसके साथ कोई ज्यादती ना करें, उसके साथ कोई मारपीट ना करें, उनको बिठाएं, खिलाएं पिलाएं, आराम से उनको रखें, लेकिन तब तक नहीं छोड़ने जब तक जिला प्रशासन ना आ जाए। तो इन सभी बातों का ध्यान रखना है और इस पे जो है हमने एक्शन लेना है, क्योंकि दिल्ली पुलिस का और इलाज नहीं रहा है। इस तरह की ज्यादतियाँ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएंगी और सभी जगह इनका घेराव करना शुरू कर दो। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों नमस्कार। साथियों, 26 जनवरी को जो दिल्ली में ट्रैक्टर परेड थी उसको लेकर दिल्ली पुलिस ने अति क्रूरता बरतनी शुरू कर दी है। बहुत से किसानों को हमारे पहले ही पकड़ चुके हैं, अभी तक जेलों में हैं और 307 तक के मुकदमे उन्होंने बना दिए और कई ट्रैक्टर अभी तक हमारे नहीं छूटे हैं, पकड़े हुए हैं। बहुत से किसानों को नोटिस आ रहे हैं और जब किसान वहाँ पे जाता है तो उसको पकड़ के वहीं बिठा लेते हैं और कई तरह के और अवैध मुकदमे नए दर्ज कर रहे हैं। वीडियो में जिसकी फ़ोटो आ गई है या वीडियो में जिसकी गाड़ी का नंबर आ गया है उसको नोटिस भेज रहे हैं और कईयों को घर से आगे गिरफ्तार कर रहे हैं। हमारा अनुरोध है कि जो नोटिस आता है उस नोटिस पे कोई दिल्ली पुलिस के पास पेश ना हो, क्योंकि वहीं पकड़ रहे हैं उनको। और जो दिल्ली पुलिस वाले किसी के घर पे छापा मारते हैं, आके पकड़ते हैं, तो उनको, उनका घेराव करें, वहीं पे बिठाएं और पूरे गांव को इकट्ठा करें, पूरे गवांडों को इकट्ठा करें और उनको तब तक ना छोड़ें जब तक जिला प्रशासन आके ये आश्वासन ना दे कि दिल्ली पुलिस आपके गांव में नहीं घुसेगी, दिल्ली पुलिस आपके ज़िले में नहीं घुसेगी। और इसके साथ साथ एक बेनती मैं ये करना चाहूँगा कि जिस भी पुलिस वाले का घेराव करें उसके साथ कोई ज्यादती ना करें, उसके साथ कोई मारपीट ना करें, उनको बिठाएं, खिलाएं पिलाएं, आराम से उनको रखें, लेकिन तब तक नहीं छोड़ने जब तक जिला प्रशासन ना आ जाए। तो इन सभी बातों का ध्यान रखना है और इस पे जो है हमने एक्शन लेना है, क्योंकि दिल्ली पुलिस का और इलाज नहीं रहा है। इस तरह की ज्यादतियाँ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएंगी और सभी जगह इनका घेराव करना शुरू कर दो। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों नमस्कार। साथियों, 26 जनवरी को जो दिल्ली में ट्रैक्टर परेड थी उसको लेकर दिल्ली पुलिस ने अति क्रूरता बरतनी शुरू कर दी है।
बहुत से किसानों को हमारे पहले ही पकड़ चुके हैं, अभी तक जेलों में हैं और 307 तक के मुकदमे उन्होंने बना दिए और कई ट्रैक्टर अभी तक हमारे नहीं छूटे हैं, पकड़े हुए हैं। बहुत से किसानों को नोटिस आ रहे हैं और जब किसान वहाँ पे जाता है तो उसको पकड़ के वहीं बिठा लेते हैं और कई तरह के और अवैध मुकदमे नए दर्ज कर रहे हैं। वीडियो में जिसकी फ़ोटो आ गई है या वीडियो में जिसकी गाड़ी का नंबर आ गया है उसको नोटिस भेज रहे हैं और कईयों को घर से आगे गिरफ्तार कर रहे हैं। हमारा अनुरोध है कि जो नोटिस आता है उस नोटिस पे कोई दिल्ली पुलिस के पास पेश ना हो, क्योंकि वहीं पकड़ रहे हैं उनको। और जो दिल्ली पुलिस वाले किसी के घर पे छापा मारते हैं, आके पकड़ते हैं, तो उनको उनका घेराव करें, वहीं पे बिठाएं और पूरे गांव को इकट्ठा करें, पूरे गवांडों को इकट्ठा करें और उनको तब तक ना छोड़ें जब तक जिला प्रशासन आके ये आश्वासन ना दे कि दिल्ली पुलिस आपके गांव में नहीं घुसेगी, दिल्ली पुलिस आपके ज़िले में नहीं घुसेगी। और इसके साथ साथ एक बेनती मैं ये करना चाहूँगा कि जिस भी पुलिस वाले का घेराव करें उसके साथ कोई ज्यादती ना करें, उसके साथ कोई मारपीट ना करें, उनको बिठाएं, खिलाएं पिलाएं, आराम से उनको रखें, लेकिन तब तक नहीं छोड़ने जब तक जिला प्रशासन ना आ जाए। तो इन सभी बातों का ध्यान रखना है और इस पे जो है हमने एक्शन लेना है, क्योंकि दिल्ली पुलिस का और इलाज नहीं रहा है। इस तरह की ज्यादतियाँ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएंगी और सभी जगह इनका घेराव करना शुरू कर दो। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हरियाणा में अब से पहले भी बेहद सी तस्वीरें ऐसे सामने आती हैं जब कोई सरकारी विभाग कहीं पर किसी कार्रवाई को अंजाम देने पहुंचता है तो कई जगह से कर सरकारी कर्मचारी अधिकारियों को बंधक बना लिया जाता है। तो गुरनाम सिंह चढूनी का ये बयान हरियाणा में क्या कुछ असर दिखाएगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल अपडेट आपको देते रहेंगे, आप जुड़े रहिए हमारे साथ हमारे Facebook page Ambala breaking news पर। हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें, साथ साथ Ambala Breaking News की मोबाइल ऐप भी डाउनलोड करें।